कि अ कि आपज로 करते हैं जो क्या है एर कंप्रेसर के बारे में देखिए एर कंप्रेसर के ऊपर कुछ रहते हैं आपका आपकी अपूंडियुक्त कुछ सब्रस शे बारे कंप्रेसर अब Putting कमप्रेसर में हमें क्या किक करना है हमें में अलग-वार ऐंसान क्या छाहता है, इनसान यही चाहता है कि जो हमारी तरफ से काम किया जाए वो कम हो, मतरब इसमें जो होता है बहुता है कि इसमें इसमें करना का है इसमें हमने एर को Purdue कि माने थो जैसे एवन मैंने आपको शर्इस लेकर और वा कम प्रेंटा होती है हमारे पास atmosphere में air जो है ना वो दूर-दूर ऐसे molecules है उसके दूर-दूर है अब इसको पकड़ना है इसको पकड़के हम एक यहाँ पर डालते हैं air compressor में air compressor में जब हम डालेंगे इसको तो यह air compressor क्या करेगा इसको compress कर देगा इसके molecules को दूर-दूर की बजाए पास ला देगा इसके molecules पास आजेंगे यह जब आएंगे तो वह higher pressure पर आजेंगे और यह higher motor हमारे पास क्या है हमने यहाँ पर सिसमें compress कर दिया कमफ्रैस करने यह क्या है यह मोटर देखेंगे तो मोटर यह इसको हम बोल दетे हैं क्या मॉवर क्या बोल देते इसको प्राइम मुवर प्राइम मुवर मीन है मतलब करने वालीप यही है यह चलेगा electricity से electricity से और जब चलेगा तो यह मोटर चलेगा चलेगा और जब ही क्रेंग्शाफ्ट है और यह क्रेंग्शाफ्ट आगे जुड़ी हूए एक piston के साथ जो मुझे कि कुछ ना करना बड़े तो इनसान चाता तो यह 거예요 यहां पर प्रेशर गेज लगा होता है हमेशा देखोगे आप प्रेशर गेज होगा यह देखेंगे स्लेंडर विट पिस्टन यह स्लेंडर यहां पर मोटर इसको run कर रही है этом अब कंप्रेसर जो यूज होते हैं वर्क शॉमम बहुत ज्यौबस इसके पार्ट सवचे थियो होता अैंडर हमारे पास यहां पे है ख्रेंग शापकτε है यहां पे हमारे लुक्त Friend चुत है तो inlet valve open होगा, air अंदर आएगी, inlet valve हो जाएगा, बंद, और हमारे पास piston उपर जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, air compress, जैसे ही वो compress हो जाता है, उसके बाद हम outlet valve open कर देते हैं, और वहां से हम क्या करते हैं, air compressed air जो है, उसको हम tank के अंदर fill कर देते हैं, यहां से आएगा, और tank के अंदर fill हो जाएगा, इसको working देखना आप, तो यह piston जो है, वो, यह move की है, यह देखो, inlet valve, यहां पे compress, और outlet valve से ही बाहर, यह देखे, चल रहा है, यह देखे, बाहर जाएगा, यह देखो, अब इसमें जब देखेंगे, हमारे पास क्या होता है, हमारे पास inlet जब भी हो होगा, तो अंदर का pressure जो होगा, वो lower हो जाएगा, इसको कहा देते हैं, हम suction pressure, suction pressure, अब suction pressure, जो है मेरे पास, वो यहां पे आप अगर देखोगे, मैं आपको यहां पे दिखा देता हूँ, exactly कहां पे है, यह देखेंगे, तो यह देखेंगे, तो हमारे पास suction pressure है, यह देखो, lower हो गया suction करने के लिए higher pressure कहा हो गया, बाहर बाहर एक atmosphere का, अंदर आपने point 9 बार कर बिढा लिया बाहर है एक बार का, और हमारे पस point 9 बार कर बिढा लिया, तो higher से lower जाएगा, तो air अंदर fill हूनी start हो जाएगी, अंदर आनी start हो जाए उसके बाद हमारा क्या होगा वाल्यूम इंक्रीज कर जाएगा इस तरह वाल्यूम बढ़ता है न मैंटा वाल्यूम इंक्रीज होगा एर सारी अंदर आएगी उसके बाद हम प्रैशर बढ़ताना स्टार्ट करेंगे तो हमारे पाद वाल्यूम कम होता रहेगा की delivery देंगे यहाँ और फिर हमारे पास क्या होगा अचानक से lower pressure पर आ जाएगा दुबारा से lower pressure पर आ जाएगा ठीक है बात सिंपल से समझ आई volume पहले pressure कम किया volume बढ़ाया piston के अंदर गया air air आने के बाद pressure बढ़ा दिया है वहाँ से हमने delivery ले लिया वहां से हमने दुबारा से start कर दिया यह दो ही stroke में काम खत्म होएता है इसमें हमने कौन सा आग लगा नहीं है इसके अंदर आग तो लगा नहीं है इसी air compressor कभी देखना नॉर्मली हमारे पास जो अच्छी गंपरी गया है तो खराब नहीं होते है उसमें करना ही क्या है करना यह ही है बस piston चलता जा रहा है piston चलता जा रहा है और कुछ नहीं हो रहा और इसमें हमारे पास अगर देखेंगे हम तो यहां पे हम देखते हैं next चलते हैं इसके अंदर तो यहाँ पे देखोगे तो यह देखोगे हमारे पास पूरा डाइगराम आपको समझा दिया गया है किस तरह से आप मूव कर सकते हैं और प्रेशर और वोलिम डाइगराम को समझ सकते हैं तो यह कुछ छोटी सी एनिमेशन थे जिसके तुरू आपको समझ आजएगा ओके तो यह अच्छी दिखा रखिए देखो रेड कलर हो जाता है जब हमारे पास प्रेशर बढ़ता है तो यह एजी रहता है जिसको समझना ओके आगे चलते हैं यहां पर आजाते बटा यह देखिए यह हमारे पास मल्टी स्टेज हम यह करते हैं मल्टी स्टेज वाले करते हैं तो मल्टी स्टेज में होता क्या है हमारे पास सिंपल सी बासमेना जब हम कंप्रेश करते हैं किसी भी चीज़ को आप अपना हाथ पकड़के ऐसे दबा दो दो मिनिट आपको पता लगए यहां पर गरम फील होना स्टार्ट हो इसके कारण इसका टेमप्रेश करते हैं अब हम ने प्रेशर उसका इंक्रेश किया हम चाहते है ज्यादा प्रेशर बढ़ाना लेकिन तो हम क्या कर देते हैं मल्टी स्टेज बना लेते हैं मल्टी स्टेज में क्या होगा हमारे पास यहां पर पहले सिंगल स्टेज होगा यहां पर सिंगल स्टेज होगा यह सिंगल स्टेज जो है पहला स्टेज जो है यहां पर स्टेज जो है इसके अंदर एर आएगी एर आने के बाद क्या होगी यहां पर यहां पर जो एर आरही है इसको इसके थूर निकालते हैं और यहां पर जो है यह देखेंगे तो एक फिल्स लगे हूए तकि इसका टेंपरेश्चर दाउन लाया जा सकी है तो हमारे पास यहां पर यहां पर हमारे पास टेंपरेश्चर बढ़ जाए गाए होो अब का temperature कम कर देखा अब हम मज़ा आ गया हमें हमें क्या मज़ा आ गया कि भाई साब अब और ज़्यादा compress किया जा सकता है चीज को तो second stage में हम जाएंगे तो वहाँ पर फिर से compress करेंगे और compress करने के बाद tank में जा लेगे और इसको कहते है multi stage compressor multi stage compressor आप देखोगे ना तो हमारे पास यह कि माल लीजिए एसके बहुत सारी stairs है बहुत सारी सीडियां है जैसे आपने चड़नी है या समाल लेके जाना है कुछ समाल लेके जाना है तो अगर मैं यहां तक एक बंदा कहे कि तो हमारे पास क्या है कि जब अकेला बंदा काम करता है तो मैं कहता हूँ कि भाई मैं सारी सीडिया नहीं चड़ सकता समान लेके आपको बोलता हूँ कि मैं भाई तीन या दो सीड़ी चड़ा देता हूँ तू आगे ले जाई हो मैंने यहां तक चड़ा दिया ठीक है आप आए आपने बोला चल छोड़ दे यार अब मैं करता हूं काम अब आप जब काम करोगे यही वाला तो आपको भी easy लगेगा क्योंकि आपका temperature नहीं बढ़ाया आपको sans नहीं चड़ाया आप यह लेके जाते हो और यहां तक पहुंच चुका था हाइट दे चुका था मैं काफी इसको इसको हाफ जो काम था मैंने कर दें तो यही होता है first stage में और second stage में यह होता है इसको हम क्या कह देते है multi stage compressor और multi stage ही चलता है single stage तो आप देखोगे कि simple जो आपके पास air fill करने के लिए जब टायरों में वहां पर पड़ा होगा चीक है single वहां पर भी थोड़ा सा अच्छा लेवल है उसका तो वह multi ले लेता है क्योंकि pressure थोड़ा higher करना परता है अब आप में से किसी का आये कि सर एक से ही क्यों नहीं करते एक से ही क्यों नहीं करते बिटा देखो जितना ज्यादा आपको प्रेशर बढ़ाना है अंदर चूटा सा पूछा गया था तो मैंने यह जवाब दिया था यह पास जगा है, यह इवन वह भी बचाता आप देखोगे तो कितना बड़ा स्क्किला है हम इस रूम में रखाए हम तो रूम में खड़े होने लाई जगा चाहिए तो बड़ा करते कितना बड़ा कर लोगे तो इसको हम ज़ उप से बढ़ जबर्दस्त है, टेमपरेचर भी ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, अगर टेमपरेचर ज़्यादा होगा, तो वह हमें करेगा प्राउलम, तो हमारे पास क्या होगा, बढ़ा करने की बजाए हम क्या करने हैं, मुझे घर का समान बैड वगरा उठाना है, तो मैं ख सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो हमारे पास मल्टी स्टेज में जब होता तो यह फाइदा मिलता है यह तो थी थोड़ी सी इंट्रोड़क्शन अब में पार्ट पर आते हैं